नमस्कार, आपका हमारे यूट्यूब चैनल में स्वागत है। दोस्तों, मैं बता दूं कि मैं अभी जो टॉप हंड्रेड इंग्लिश वर्ड्स करा रहा हूं, जिसमें से मैंने दो वीडियो डाल दिया है और ये जो आपका वीडियो है ये आपका तीसरा वीडियो है, ठीक है, ये आपका तीसरा वीडियो होगा। और ये इसमें इंग्लिश वर्ड्स हैं जो आपके SSC, BANKING, डिफेंस लाइन या फिर आपके UPSC में जो इंग्लिश वर्ड्स होते हैं उन सभी में आपके काम आएंगे, ठीक है। तो चलिए एक एक करके स्टार्ट करते हैं। उससे पहले अगर आप हमारे चैनल में नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन को प्रेस करना बिल्कुल भी ना भूलें, ताकि आने वाले जितने भी सारे आगामी सरकारी परीक्षाएं हैं उसकी जानकारी मिल सके, ठीक है। और साथ ही मैं बता दूं, मैंने टॉप हंड्रेड जी के जी एस का टोटल दस वीडियो करा रखा है, यानी total one thousand G K G S का करा रखा है। अगर आप नहीं देखे हैं तो देख लें, मैं इसका लिंक जो है वीडियो के डिस्क्रिप्शन में दे दूंगा। तो चलिए स्टार्ट करते हैं पहला इंग्लिश वर्ड। पहला जो है हमारा वो है हमारा इवोल्यूशनरी। क्या है इवोल्यूशनरी? इवोल्यूशनरी मतलब होता है विकासवादी, एक ऐसा पर्सन जो हमेशा किसी कंट्री को आगे ले जाने के आ, मकसद से आया हो, तो उसे हम लोग बोल सकते हैं इवोल्यूशनरी। या फिर हम लोग बोलेंगे ग्रेजुअल डेवलपमेंट। ग्रेजुअल का मतलब होता है धीरे धीरे, ग्रेजुअल डेवलपमेंट, ठीक है। जब कोई चीज़ जब धीरे धीरे डेवलप्ड हो तो उसे हम लोग कहेंगे इवोल्यूशनरी, ठीक है। अगला देखिए, अगला हमारा dire, D I R E, dire. Dire का मतलब क्या होता है? इसका मतलब होता है एक्सट्रीमली सीरियस। जब कोई इंसान काफ़ी ज़्यादा सीरियस होता है तो उसको हम लोग डायर कहते हैं। अगला देखिए suffocation, S U double F O C A T I O N. Suffocation मतलब होता है दम घुटना, अनेबल टू ब्रेथ। जब किसी को सांस लेने में परेशानी होती है तो उसे सफोकेशन कहते हैं। अगला देखिए rampage, R A M P A G E, R A M P A G E, rampage. Rampage मतलब होता है हिंसात्मक आचरण के साथ आगे बढ़ना। जब जब कोई लड़ने के मूड से या किसी आ, मतलब आपस में अगर झगड़ा करने के मूड से अगर आगे बढ़ रहा हो, ठीक है, और काफ़ी तेज़ी से बढ़ रहा हो, तो उसे रैम्पेज हम लोग कह सकते हैं। अगला है menace, M E N A C E, menace. Menace मतलब होता है खतरा, डेंजर, हार्म। तो कोई चीज़ अगर खतरा का सूचना देता हो तो उसे हम लोग मिनेस कह सकते हैं। अगला है wander, W A N D E R, wander. Wander का मतलब क्या होता है? भटकना। जब कोई इधर उधर भटकता है तो उसे हम लोग वंडरिंग कहते हैं या वंडर कहते हैं। अगला है कंसोलिडेट। कंसोलिडेट का मतलब होता है संगठित होना, मतलब एक जगह पे ऑर्गेनाइज होना, तो उसको हम लोग क्या कहेंगे? कंसोलिडेट कहेंगे, ठीक है। अगला है clinch, C L I N C H. Clinch मतलब होता है किसी पे विजय पा लेना, जीत लेना, तो उसे कहेंगे क्लिंच।
Die hard, D I E H A R D, die hard. Die hard मतलब अपरिवर्तनवादी, मतलब जो कभी परिवर्तन, कभी अपने आप को चेंज ना करना चाहे तो उसे डाई हार्ड कहेंगे, ठीक है। अगला है notorious, N O T O R I O U S, notorious. Notorious मतलब कुख्यात, well known for something bad. जब किसी इंसान को बुरे कामों के लिए जाना जाता है तो उसे नोटोरियस कहेंगे, ठीक है। अगला है spectacular, S P E C T A C U L A R, spectacular. Spectacular मतलब होता है भव्य या शानदार, ठीक है। जब कोई काफ़ी आकर्षक दिखता है, कोई अच्छा एकदम बहुत ही आकर्षक और लुभावना दिखता है तो उसे हम लोग स्पेक्टिकुलर कहते हैं। अगला है equilibrium, E Q U I double L I B R I U M, equilibrium. Equilibrium मतलब सम्य व्यवस्था, जब समान व्यवस्था में हो आपस में तो उसे इक्विलिब्रियम कहेंगे, ठीक है। Snap out, S N A P O U T, snap out. Snap out मतलब होता है टू स्टॉप एक्सपीरियंसिंग, किसी चीज़ का अनुभव लेना जब हम लोग बंद कर देते हैं तो उसे स्नैप आउट कहते हैं। अगला हमारा आउटबर्स्ट, ओ यू टी, उसके बाद B U R S T, outburst मतलब प्रकोप, और sudden release of strong anger, violent. जब अचानक से कोई वायलेंट या कोई एंगर अचानक से जब रिलीज़ हो जाता है किसी जगह पर, किसी माहौल में, तो उसे आउटबर्स्ट कहते हैं या प्रकोप कहते हैं, ठीक है। अगला हमारा है propriety, P R O P R O P R I E T Y, propriety मतलब होता है मर्यादा, शिष्टाचार या जस्टिफिकेशन, ठीक है, इसे कहते हैं प्रोप्राइटी, ठीक है। अगला हमारा है आर्बिटरी, देख सकते हैं लिखा हुआ है A R B I T A R Y, arbitrary मतलब होता है रैंडम, मनमाना, स्वेच्छाचारी, ठीक है, ठीक है, जब रैंडमली कोई चीज़ हो तो उसे आर्बिट्री कहेंगे। आगे है हमारा precedent, P R E C E D E N T, precedent मतलब मॉडल, नमूना, उदाहरण, ठीक है। अगला हमारा है contemplate, C O N T E M P L A T E, मतलब थॉटफुली। कोई जब हम लोग डीपली कोई चीज़ सोचते हैं तो उसे हम लोग कहेंगे कंटेम्पलेट, ठीक है। अगला हमारा माई वे और द हाईवे, मतलब या तो आप मेरे तरीके से चलो या फिर हाईवे पकड़ लो। इसका मतलब टेक इट मतलब इसे ले लो या फिर छोड़ दो, टेक इट और लीव इट। अगला हमारा countenance, C O U N T E N A N C E, countenance मतलब सपोर्ट करना, किसी को समर्थन देना, ठीक है, इसे कहें continent. Sceptical, S K E P T I C A L, sceptical मतलब होता है डाउट, किसी में जब सस्पेक्ट हो तो उसे कहेंगे स्केप्टिकल, ठीक है।
अगला है हमारा Unblemished, U N B L E M I S H E D, unblemished मतलब मुकम्मल कर लेना, हासिल कर लेना, ठीक है। Discreet, D I S C R E T, discreet मतलब विचारशील, कोई जब कोई गहरी सोच में रहता है, ठीक है, तो उसे डिस्क्रीट कहते हैं, ठीक है। अगला है ferment, F E R M E N T, ferment मतलब उत्तेजना। कोई चीज़ को लेकर जब हम लोग काफ़ी ज़्यादा एक्साइटेड हो जाते हैं तो उसे हम लोग फर्मेंट कहेंगे, ठीक है। अगला है doggedly, D O double G E D L Y, doggedly मतलब होता है हठीलेपन से। कोई जब अपने बात पे अड़ा हो तो उसे हम लोग डोजेडली कहेंगे, ठीक है। अगला है ट्वेंटी सिक्स में snag, S N A G, snag मतलब कठिनाई, जब कोई बहुत ज़्यादा डिफ़िकल्टी हो तो उसे स्नैग कहेंगे, ठीक है। अगला देखिए sycophantic, S Y C O syco P H A N T I C phantic, sycophantic मतलब चापलूस की तरह, ठीक है। Banal, B A N A L, banal मतलब होता है बोरिंग, घिसा पीटा, इसको कहेंगे banal. Articulate, A R T I C U L A T E, articulate मतलब एक्सप्रेस फ्रिक्वेंटली, किसी चीज़ को जब हम लोग काफ़ी तेज़ी से बोल देते हैं या एक्सप्रेस कर देते हैं तो उसे कहेंगे आर्टिकुलेट। अगला है हमारा indigenous, I N D I G E N O U S, इसका मतलब होता है इंडिजिनस मतलब कोई लोकल इंसान या कोई स्थानीय जब निवासी होता है तो उसे इंडिजिनस कहते हैं। अगला है dissent, D I double S E N T, dissent मतलब डिसएग्रीमेंट, डिस्प्यूट, रिजेक्ट। रिजेक्ट मतलब इनकार कर देना, डिस्प्यूट मतलब उसमें आपका कोई विवाद होना, ठीक है, या डिसएग्रीमेंट मतलब एग्रीमेंट को मना कर देना, तो ये सब डिसेंट कहलाता है, ठीक है। अगला है इंटाइटल्ड, यहाँ देखिए I N T I T L E D, entitled मतलब होता है हकदार। किसी चीज़ के लिए जब वो कहते हैं कि इसमें मेरा हक है तो हम वो उसका हकदार हो जाता है, यानी इंटाइटल्ड हो जाता है, ठीक है। अगला हमारा है unanimous, U N A N I M O U S, unanimous मतलब फुल्ली इन एग्रीमेंट, मतलब कोई चीज़ को लेकर के जब सभी एकमत हो जाते हैं, एक राय आता है, तब उसे यूनानिमस कहते हैं। अगला है solicit, S O L I C I T, solicit मतलब विनती करना, किसी से विनम्रतापूर्वक कोई चीज़ कहना तो सॉलिसिट कहलाता है। अगला है dispose, D I S P O S E, dispose मतलब थ्रोइंग अवे, किसी चीज़ को जब हम लोग फेंक देते हैं तो वो हमारा डिस्पोज कहलाता है। उसके बाद है abysmally, A B Y S M A double L Y, abysmally मतलब in an extremely bad way, जब किसी, जब कोई बुरी तरह से, कोई बुरी तरह से जब काफ़ी ज़्यादा बुरी हालत में होता है तो उसे अबाइसमली कहते हैं, ठीक है। Onus, O N U S, onus मतलब रिस्पॉन्सिबिलिटी, एक तरह का अपना जिम्मेदारी, उसको हम लोग ओनस कहते हैं, ठीक है।
अगला है absolve, A B S O L V E, absolve मतलब डिस्चार्ज कर देना, छुट, उसे छुट्टी दे देना, तो एब्जॉल्व कहलाता है। अगला है इंडिजिनस, अभी बताए थे वही आ गया फिर से। इंडिजिनस मतलब होता है नेटिव, नेटिव यानी लोकल या निवासी ऑफ अ पार्टिकुलर रीजन, किसी क्षेत्र का एक अपना निवासी, स्थानीय निवासी होना, ये इंडिजिनस कहलाता है। या फिर आपका देसी होना, जन्मजात मतलब वो बचपन से उसी जगह पे रह रहा है तो इंडिजिनस बोल सकते हैं, या स्थानीय है, ठीक है। अगला देखिए foray, F O R A Y, foray मतलब होता है अ सडन अटैक, जब कोई अचानक से अटैक कर देता है तो उसे फोरे कहते हैं। Fiasco, F I A S C O, fiasco मतलब होता है अ कंप्लीट फेलियर, जब पूरी तरह से कोई फेल हो जाए तो उसको फास्को कहेंगे। उसके बाद है muddle, M U double D L E, muddle, muddle मतलब डिसऑर्डर होना, ठीक है, मतलब वो एकदम ऑर्डर, ऑर्डर में नहीं है, ठीक है, अरेंज्ड नहीं है तो अनअरेंज्ड हो सकता है या फिर अनऑर्गेनाइज्ड हो सकता है मडल मतलब। Spat, S P A T A, spat, spat मतलब coming in a quick succession, जब कोई चीज़ लगातार एक के बाद एक आए तो उसको स्पैट कहेंगे, ठीक है। अगला देखिए इंक्लूसिविटी, ठीक है, क्या लिखा हुआ है इंक्लूसिविटी, यहाँ पे आप देख सकते हैं इंक्लूसिविटी, इंक्लूसिविटी मतलब इंक्लूडिंग, कोई चीज़ को मिला लेना तो उसको इंक्लूसिविटी या इंक्लूडिंग कहेंगे। Incumbent, I N C U M B E N T, ये पहले भी हम लोग कर चुके हैं। इनकम्बेंट मतलब पदधारी, कोई जब ऑफिस वर्क में जब अपना पद को ग्रहण करता है तो उसे इनकम्बेंट कहते हैं। Sui generis, S U I G E N E R I S, sui generis मतलब यूनिक, एकदम सबसे अलग जो होता है उसको सुजेनेरियस या यूनिक कहते हैं। Credence, C R E D E N C E, credence मतलब बिलीव, किसी में भरोसा करना, किसी पे विश्वास करना, तो ये कहलाता है credence. Contour, C O N T O U R, contour मतलब किसी प्रकार का शेप या रूपरेखा, जैसे कि इसका डिजाइन ऐसा है तो इसका कंटोर ऐसा है, ठीक है, तो कंटोर मतलब शेप होता है, रूपरेखा होता है, साइज होता है, ये सारा चीज़ होता है। Endorse, E O N sorry E N D O R S E, endorse, endorse मतलब किसी को सपोर्ट करना, किसी को हेल्प देना, तो ये इंडोर्स कहलाता है। अगला देखिए fifty number endow, E N D O W, endow मतलब संपन्न होना, धन से संपन्न होना या लार्ज सपोर्ट टू ऑर्गेनाइज, किसी, किसी ऑर्गेनाइजेशन को लार्ज सपोर्ट देना, चाहे वो पैसा से दो, पैसा से देना हो, ठीक है, तो ये इंडो कहलाता है। अगला जो हमारा है वो आप देख सकते हैं फॉर्मिडेबल, क्या लिखा हुआ है formidable, F O R M I D A B L E, formidable मतलब विकट, डरावना, दहलाने वाला या पावरफुल। जब कोई बहुत ज़्यादा पावरफुल हो और देखने में वो डरावना हो, ठीक है, और वो एकदम दहलाने वाला हो, तो वो फॉर्मिडेबल कहलाता है।
फिफ्टी, फिफ्टी वन के बाद यहाँ पे फिफ्टी एट नंबर आ गया है, क्योंकि बीच में जो है मैंने नंबर मैंने गलत काउंट किया था, तो फिफ्टी टू से लेकर फिफ्टी सेवन तक अगले पेज में आपको मिल जाएगा, ठीक है। मतलब टोटल हंड्रेड इंग्लिश वर्ड ही है, इसमें कोई दिक्कत नहीं है, ठीक है। तो देखिए फिफ्टी एट नंबर देख लीजिए, unprecedented, U N P R E C E D E N T E D, unprecedented मतलब होता है अभूतपूर्व, जो कभी पहले ना हुआ हो, उसको हम लोग कहेंगे अनप्रेसिडेंट, अनप्रेसिडेंटेड। अगला है dearth, D E A R T H, dearth मतलब होता है स्कारसिटी, कमी। किसी चीज़ में जब कमी आ जाती है तो उसको हम लोग डियर्थ कहते हैं या स्कारसिटी कहते हैं। Drudgery, D R U D G E R Y, drudgery मतलब कठिन परिश्रम, जब कोई काफ़ी ज़्यादा काफ़ी मेहनत करे तो उसको ड्रजरी कहेंगे। Vend, V E N D, vend, vend मतलब ऑफर फॉर सेल, किसी चीज़ को बेचने के लिए जब किसी को हम लोग ऑफर देते हैं कि लीजिए भैया इतना मैं आपको दे रहे हैं, तो उसे वेंड कहेंगे। Quest, Q U E S T, quest मतलब तलाश करना, किसी को फाइंड करना, तो ये क्वेस्ट कहलाता है। Elude, E L U D E, elude मतलब एस्केप फ्रॉम, किसी चीज़ से भाग जाना या चालाकी से बचकर निकल जाना, ये एल्यूड कहलाता है, ठीक है। अगला देखिए insurgence, insurgence, I N I N S U R G E N C E, insurgency मतलब विद्रोह करना। सरकार के, सरकार के नियमों के खिलाफ, जैसे कि किसान आंदोलन हुआ था तो उन्होंने विद्रोह किया था, तो ये इंसर्जेंसी में आएगा। Envoy, E N V O Y, envoy मतलब होता है राजदूत। क्या होता है इनवॉय मतलब राजदूत। Niggard, N I double G A R D, niggard मतलब माइजर या कंजूस, ठीक है। तो कंजूस को हम लोग माइजर भी बोलते हैं और निगार्ड भी बोलते हैं। Echelon, E C H E L O N, echelon मतलब रैंक। किसी का जब रैंक दिया जाता है, first rank, second rank, third rank, तो ये एचलॉन कहलाता है या रैंक कहलाता है। Preposterous, P R E P O S T E R O U S, preposterous मतलब रिडिकुलस, मतलब बेतुका, हास्यास्पद या मूर्खतापूर्ण। जब कोई चीज़ हम लोग कह देते हैं या कोई चीज़ कर देते हैं जो बिल्कुल बेतुका हो, बिल्कुल मतलब नियम के अनुसार ना हो, तो वो हास्यास्पद कहलाएगा, मूर्खतापूर्ण कहलाएगा, रिडिकुलस कहलाएगा या फिर प्रीपोस्टरस कहलाएगा। अगला हमारा है डिसआर्मिंग। डिसआर्मिंग का मतलब क्या होता है देख लीजिए। डिसआर्मिंग मतलब किसी के आर्म में कोई था उसको हम लोग डिसआर्म कर दिए, मतलब उसे शांत कर दिए, सूथ कर दिए, ठीक है, ये हम लोग बोल सकते हैं। Detestable, D E T E S T A B L E, detestable मतलब किसी को घृणा करना योग्य या नफरत करते हैं। जब किसी से हम लोग घृणा या नफरत करते हैं तो वो डिटेस्टेबल कहलाता है।
सेवेंटी वन देखिए, असेक, सेक मतलब होता है हिलाना, हिलना, सेक मतलब हिलना, असेक और ट्रेम्बल, ट्रेम्बल मतलब होता है कांपना, असेक और tremble in a person's voice, जब किसी के आवाज़ में कंपन हो या उसका आवाज़ थोड़ा सा कांपे तो उसको हम लोग बोलेंगे quaver, Q U A V E V E R, ठीक है। सेवेंटी टू नंबर देखिए, alleviate, E double L E V I A T E, alleviate मतलब कम करना, ठीक है, कम करना मतलब क्या, उसका गुस्सा को कम करना तो ईज बोल सकते हैं, या शांत करना, या कॉम, कॉम डाउन, ठीक है, कॉम होता है, ठीक है। अगला देखिए, an axe to grind, axe मतलब कुल्हाड़ी होता है, ठीक है, एन एक्स टू ग्रिंड इसका मतलब होता है कि have an ulterior motive, secret hidden motive. An axe to grind मतलब अल्टीरियर मोटिव मतलब अपने लिए कुछ करते हैं, किसी दूसरे के लिए जब नहीं करें तो हम लोग बोलेंगे एन एक्स टू ग्रिंड, ठीक है। जैसा कि मैंने बताया था कि कुछ क्वेश्चन छूट गया था तो वो देख लीजिए, यहाँ पे 52 नंबर छूट गया था। Criticise, C R I T I C R I T I C I Z E, criticise in an abusive और एंगर इंसल्टिंग मैनर। जब किसी की आलोचना करते हैं गाली दे करके या काफ़ी गुस्से से, तो उसे हम लोग रिवाइल कहते हैं, R A V I L E, revile, revile या क्रिटिसाइज, ठीक है। अगला, अगला देखिए यहाँ पे है थोड़ा ग्रामर टाइप का है। I have been I have been taught, जब ऐसा बोला जाए कि I have been taught तो इसका मतलब होता है कि मुझे पढ़ाया जा रहा है, I have been taught. लेकिन अगर यहाँ पे रहता कि I have been teaching, यहाँ पे I N G है और यहाँ पे we three है, ठीक है, तो यहाँ पे और यहाँ पे दो चीज़ों में डिफरेंस है। जब यहाँ पे I N G का यूज़ होता है तो मैं पढ़ा रहा हूँ, मतलब बहुत पहले से पढ़ा रहा हूँ और अभी भी जारी है। लेकिन यहाँ पे टाउट रहता तो मुझे पढ़ाया जा रहा है, यानी I have been taught मतलब मुझे पढ़ाया जा रहा है, लेकिन I have been teaching यानी मैं पढ़ा रहा हूँ, ठीक है, इंग्लिश ग्रामर था। अगला देखिए bare, B A R E, bare, bare मतलब रिमूव आउटर लेयर। जैसे कि संतरा जो होता है तो संतरा हम लोग ऐसे ही डायरेक्ट नहीं खाते हैं, संतरा का जो बाहरी जो परत होता है, बाहरी जो छिलका होता है उसे हम लोग पहले छील लेते हैं फिर खाते हैं, तो उसको हम लोग बोलेंगे बेरिंग या फिर बेयर, मतलब रिमूव आउटर लेयर, बाहर वाले लेयर को रिमूव करना। Lookup, L double O K U P, lookup, lookup मतलब टू सर्च समथिंग, किसी चीज़ की खोज जब करते हैं तो हम लोग कहते हैं लुकअप, यानी टू सर्च समथिंग, ठीक है। लुक आफ्टर, लुक आफ्टर मतलब होता है टेक केयर ऑफ समथिंग, किसी चीज़ का हम लोग ख्याल रखते हैं या ध्यान रखते हैं तो लुक आफ्टर कहते हैं। स्प्लिंटर देखिए, S P L I N T E R, splinter मतलब पतली पट्टी, किसी प्रकार का पट, पट्टी जो काफ़ी पतली है तो उसे स्प्लिंटर कहेंगे। Litany, L I L I T A N Y litany. Litany मतलब होता है अ सीरीज ऑफ प्रेयर्स और पेटिशंस। पेटिशंस मतलब अर्जी होता है। जब किसी लगातार हम लोग अर्जी डालते हैं या प्रेयर करते हैं, प्रार्थना करते हैं, तो उसे हम लोग लिटनी कहते हैं, ठीक है। Rebut, R U B U T, rebut. Rebut मतलब होता है गलत साबित करना, डिस्प्रूव करना, डिनाई करना, मतलब उसको मना कर देना या डिस्प्रूव मतलब उसको प्रूव ना देना, ठीक है। डिसअप्रूव माने उसको गलत साबित करना, तो वो रिबुट कहलाता है, ठीक है। Clout, C L O U T, clout मतलब होता है influence of power in politics और बिजनेस, मतलब किसी का ताकत होना, किसमें, पॉलिटिक्स में या बिजनेस में जब उनका ताकत होता है, ठीक है, तो उसको हम लोग क्लाउट कहते हैं या स्मैक कहते हैं, एस एम ए सी के, या फिर leverage, L E V E R A G E, ठीक है, तो ये क्लाउट हो गया, ठीक है। Hedge, H E D G E, hedge, hedge मतलब क्या होता है, हेज मतलब हमारा होता है a way of protecting against financial loss. जब किसी को, अ, फा-, अ, फाइनेंशियल लॉस हो रहा हो, ठीक है, जब किसी को किसी कारण से फाइनेंशियल लॉस हो रहा हो तो उसे हेज कहेंगे, या फिर हम लोग बाड़ा, plunge, अ, sorry poundage, cattle pen, made, ये सब भी होता है हेज मतलब। डायरनेस मतलब क्या होता है, D I R E N E double S, direness. Direness मतलब काफ़ी ज़्यादा जब अर्जेंट काम होता है या सीरियस, गंभीर, वेरी बैड सिचुएशन होता है तो उसको डायरनेस कहते हैं, ठीक है। अगला देखिए 80 नंबर, अनवाइबल। अनवाइबल मतलब अलाभकारी, ठीक है, U N V I A B L E, unviable. Unviable मतलब जो लाभ जिसमें ना पहुंचा हो, ठीक है। अगला हमारा है hegemony, 81 number, H E D G E M O N E Y, hegemony मतलब प्रभुत्व जमाना, कब्जा जमाना, मतलब अपने पावर के थ्रू से किसी पर कब्जा कर रहे हैं या प्रभुत्व जमा रहे हैं, हेजमोनी कहलाएगा। Bonhomie, B O N H O M I E, bonhomie. Bonhomie मतलब होता है चीयरफुल, खुश मिजाज, मतलब काफ़ी ज़्यादा जब खुश कोई रहता है तो बोहोमी कह सकते हैं। अगला देखिए in tandem, I N T E N D E M, in tandem मतलब होता है वन बिहाइंड अनदर, जब एक के पीछे एक लगा रहे तो हम लोग कहेंगे in tandem. Succour, S U double C O U R, succour मतलब होता है असिस्टेंट, असिस्टेंस मतलब किसी का असिस्ट करना, किसी का सहायता करना, वो सकर कहलाता है। अगले, अगला है हमारा, अ, egregious, E G R E G I O U S, egregious मतलब होता है आउटस्टैंडिंग बैड, शॉकिंग। जब कोई काफ़ी बैड तरीका से गुजर रहा हो या काफ़ी शॉकिंग हो तो वो एग्रेजियस कहलाता है। Lax, L A X, lax मतलब होता है बेपरवाह, किस कि उसको किसी का भी चिंता ना हो तो उसको लैक्स कहेंगे, स्लैक कहेंगे या केयरलेस कहेंगे, ठीक है।
अगला है mutate, M U T A T E, mutate. Mutate का मतलब होता है रंग बदलना। जब देखते हैं कि अभी कोरोना का केसेस चल रहा है तो कोरोना का एक नया वेरिएंट आया है जिसका नाम है ओमिक्रॉन, तो अपना क्या किया, अपना वेरिएंट को चेंज किया, तो वो म्यूटेट किया यानी रंग बदला, ठीक है। Proliferation, P R O L I F I R A T I O N, proliferation मतलब होता है रैपिड इंक्रीज। जब किसी चीज़ में तुरंत इंक्रीज हो तो उसको हम लोग कहेंगे प्रोलिफरेशन, रैपिड इंक्रीज हो गया। Conception, conception C O N C E P T I O N, conception मतलब होता है the process of forming an idea और अ प्लान। जब एक ऐसा प्रोसेस जिसमें किसी तरह का प्लान या किसी तरह का सुझाव बन रहा हो या किसी तरह का विचार, समझ या बोध हो तो उसको कंसेप्शन कहेंगे, ठीक है। Lumpen, L U M P E N, lumpen, lumpen, L U M P A N, lumpen मतलब होता है अनइंटरेस्टेड, जिसमें किसी प्रकार का उसको इंटरेस्ट है ही नहीं तो लंपेन कहलाएगा। Battered, B A double T E R E D, battered मतलब होता है इंजर्ड, मतलब जब उसको काफ़ी ज़्यादा चोट लगा हुआ हो तो बैटर्ड कहेंगे, घायल हो चुका हो तो बैटर्ड कहलाएगा। लंपेन मतलब क्या होता है, लंपेन मतलब अनइंटरेस्टेड, उसको किसी चीज़ को लेकर उसको इंटरेस्ट है ही नहीं तो वो लंपेन कहलाएगा। अगला हमारा है diligence, D I L I G E N C, diligence. Diligence मतलब केयरफुल होना, केयरफुल एंड परसिस्टेंट वर्क और इफेक्ट, इफर्ट मतलब बिल्कुल केयरफुल हो और लगातार किसी चीज़ का काम कर रहा हो और काफ़ी अपना इफर्ट लगा रहा हो, तो यानी मेहनती, यानी डिलीजेंस का मतलब हम लोग कह सकते हैं मेहनती होना, ठीक है। Probe, P R O B E, probe, probe मतलब होता है इन्वेस्टिगेशन करना, इंक्वायरी करना। जब किसी का जांच पड़ताल चलता है तो उसको प्रॉब कहेंगे या इन्वेस्टिगेशन या इंक्वायरी कहेंगे। अगला है हमारा moratorium, M O R A T O R I U M, moratorium. Moratorium मतलब होता है a temporary prohibition of an activity. जब किसी काम को करने के पर रोक लगा दिया जाता है, जैसे कि अभी कोरोना का केसेस चल रहा है तो उन्होंने, सरकार ने अभी क्या किया है कि अभी रोक लगा दिया है कि आप रात के वक्त बाहर नहीं निकल सकते, मास्क पहन के निकल, निकलना है, तो ये सब क्या मोराटोरियम कहलाएगा, ठीक है, मतलब रोक लग गया है, मोराटोरियम हो चुका है। Conscience, C O N S C I E N C, conscience मतलब मोरल सेंस, मतलब अपना जो अपना खुद का विचार होता है या खुद का समझ होता है या खुद का विचार विवेक होता है, तो ये हमारा कंसाइंस कहलाता है, ठीक है।
अगला देखिए, अगला जो हमारा है वो है अब इनिशियो। अब इनिशियो ए बी उसके बाद स्पेस दे करके I N I T I O, ab initio मतलब फ्रॉम द बिगनिंग, मतलब शुरुआत से। 97 नंबर देखिए facet, F A C E T, facet मतलब अ पार्टिकुलर एस्पेक्ट और फीचर ऑफ समथिंग, किसी चीज़ का एक फीचर मतलब गुण या फिर किसी चीज़ का एक एस्पेक्ट मतलब एक छाया, वो उसका फैसेट कहलाता है। Unsolicited, U N S O L I C I T E D, ये पहले भी बता चुका। अनसॉलिसिटेड मतलब अनचाहा, अनआस्क मतलब जब किसी को कुछ पूछे ही नहीं लेकिन उसने वो कर दिया तो अनसॉलिसिटेड कहलाएगा, यानी बिछा, बिना पूछा गया कोई काम करना, unsolicited. Malaise, M A L A I S E, malaise, malaise मतलब होता है कि अनहैप्पी, उसको किसी प्रकार का हैप्पी है ही नहीं तो वो मलाइज कहलाएगा, या मतलब अंदर में खुशी है ही नहीं तो मलाइज कहलाएगा या अनईज कहलाएगा, ठीक है, मतलब संतोष है ही नहीं। 100, ये आखिरी वर्ड है, corroborate, C O double R O B O R A T E, corroborate. Corroborate मतलब सपोर्ट करना, वैलिडेट करना या सस्टेन और गिव सपोर्ट, मतलब किसी को सपोर्ट करना या कोरोबोरेट कहलाता है, ठीक है। तो इसी तरह से हमारा जो टॉप 100 इंग्लिश वर्ड का ये जो तीसरा वीडियो है ये समाप्त होता है। चौथा वीडियो जल्द आएगा, ठीक है। तो ये तीसरा वीडियो लेकर के टोटल हमारा 300 इंग्लिश वर्ड्स हो चुका है। 300 इंग्लिश वर्ड्स जरूर देखें, पहला वीडियो नहीं देखें तो उसे ज़रूर देख लें, साथ ही टॉप 100 जीके देख लें। और साथ ही मैं बता दूँ कि अक्टूबर, नवंबर, दिसंबर का करंट अफेयर करा दिया है, वो भी देख लें। जनवरी का करंट अफेयर 1 से 5 फरवरी के बीच मिल जाएगा। साथ ही बता दूँ हमारे चैनल के द्वारा जितने भी सारे देश भर में सरकारी परीक्षाएं होती हैं उसकी जानकारी दी जाती है, तो हमारे चैनल को जरूर से जरूर सब्सक्राइब कर लें। थैंक यू फॉर वॉचिंग, ठीक है। और वीडियो पसंद आया तो ज़रूर से ज़रूर एक बार लाइक कर दीजिए, दोस्तों के साथ शेयर कर दीजिए, और हमारे चैनल में अगर नए हैं तो चैनल को ज़रूर से ज़रूर सब्सक्राइब कर लीजिए। थैंक यू। और हमारा चैनल हो ExaMania NotiBox, इसे सब्सक्राइब कर लें। नेक्स्ट वीडियो जो हमारा है वीडियो नंबर 4, वो जल्द आएगा, ठीक है। ये हमारा मुस्कुराता हुआ चेहरा। तो यहीं पे अपने वीडियो का समाप्त करते हैं। आप सभी का बहुत बहुत धन्यवाद।